हेलो गाइस, सभी दोस्तों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी चैनल jobs 4U में। ना आज इस वीडियो में बात करेंगे एयरफोर्स की ओर से जो भारतीय वायुसेना की ओर से AFCAT के लिए वेरियस पोस्ट में रिक्रूटमेंट आई है उसके बारे में। तो वीडियो सबसे लेकर एंड तक जरूर देखना और हो सके तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। लेकिन वीडियो को सोच लेकर एंड तक जरूर देखना, क्योंकि अगर आप कोई वीडियो, वीडियो को बीच में स्किप करते हैं तो हो सकता है मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ वो मिस कर पाएँ, आप कर जाएँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले जाना गूगल में और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे जैसे मैंने ऑलरेडी इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, भारतीय वायुसेना है ना, indian air force, ये इसका ऑफिशियल जो है वेबसाइट मैंने उसको ओपन कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं करना आपको, सिंपली जाना गूगल में। गूगल में जाने के बाद Sarkari Result डॉट कॉम को सर्च कर लेना। अदरवाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन को एक बार चेक करना, वहाँ पे आपको सारा लिंक स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ लिंक मिल जाएगा उसका। तो उसका यूज़ करके आप भी जिस भी लिंक का यूज़ करना चाहते हैं वहाँ पे आप कर सकते हैं। ना यहाँ पे आने के बाद Sarkari Result डॉट कॉम में जैसे ही आप विजिट करते हैं उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद आप आएंगे लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में। लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में आने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है फोर्थ नंबर में लिंक मिल जाता है Indian air force AFCAT 1 2020 online form, ठीक है। तो सिंपली इसको क्लिक करना और आगे बढ़ना। ना यहाँ पे आने के बाद आप सिंपली नेम ऑफ पोस्ट में सबसे फर्स्ट में आपको देखने को मिलेगा Indian air force AFCAT entry first 2020 online form 2021। ना यहाँ पे अगर मैं बात करूँ पोस्ट को अपडेट और पोस्ट को Sarkari Result डॉट कॉम में पब्लिश करने की डेट थी 28 नवंबर 2020 को, लेकिन मैं इसको दो, दो दिसंबर 2020 को कवर अप कर रहा हूँ। ना यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ इसके शॉर्ट इन्फॉर्मेशन की, तो शॉर्ट इन्फॉर्मेशन में वही बेसिक जानकारी दी गई है indian air force के बारे में, तो आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं मे बी। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह की, और यार एक चीज़ और है कि यहाँ पे ऊपर में आप लोगों को जो इसका नोटिफिकेशन है वो दिया गया है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं, जो इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है वो वगैरह। इसके बाद हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स में। तो इंपॉर्टेंट डेट्स में अगर मैं बात करता हूँ एप्लीकेशन स्टार्ट होने की, तो एप्लीकेशन स्टार्ट हो गई है 1 दिसंबर 2020 से, ठीक है। और मैं इसको 2 दिसंबर 2020 को अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, 2 दिसंबर 2020 को मैं कवर अप कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ लास्ट डेट अप्लाई करने की, तो वो लास्ट डेट अप्लाई करने का रहने वाली है दोस्तों 30 दिसंबर 2020 को। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं और फ्लाइंग ब्रांच में अगर आप पर्सनली अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डेट ख़त्म होने से पहले ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नाउ अब हम बात करते हैं इसमें लास्ट फीस को पेमेंट करने की लास्ट डेट। तो फीस को पेमेंट करने की लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है 30 दिसंबर 2012 को, सॉरी 30 दिसंबर 2020 को। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड और ठीक है, तो दोनों यहाँ पे अभी इन्होंने कोई डिक्लेरेशन नहीं किया कि एग्ज़ाम कब तक लेना है, ठीक है, ना ही पीडीएफ में इसके बारे में कोई डिक्लेरेशन है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ है ना, जो कोर्स स्टार्ट होगा फुल्ली फाइनली या सक्सेसफुली वो जनवरी 2022 में, यानी कि आपको एक साल और एक्स्ट्रा वेट करना पड़ेगा तब ये इसका कोर्स स्टार्ट होगा। ना यहाँ पे हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस मैं बता देता हूँ AFCAT के लिए, AFCAT एंट्री के लिए, चाहे वो S T S C general कोई भी कैंडिडेट्स हो, अगर वो अप्लाई करना चाहते हैं डायरेक्टली AFCAT एंट्री के लिए तो उनको दो रुपये शुल्क देना पड़ेगा अगर, है ना। उसके बाद मैं बात करता हूँ एनसीसी स्पेशल एंट्री के लिए, तो जिन्होंने, जिनके पास एनसीसी में फ्लाइंग ब्रांच के लिए डायरेक्टली सी सर्टिफिकेट है, है ना, वो उनको आ, है ना, उनको किसी प्रकार की फ़ीस या फिर चार्जेस उनको शुल्क पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर आप इसका AFCAT का फ़ीस पेमेंट करना चाहते हैं तो आप किसी भी मोड, चाहे वो है ना net banking, debit card, credit card या फिर बैंक ई चालान का यूज़ करके आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं। नाउ अब मैं बात करता हूँ एज लिमिट की, तो एज देखिए, एज जो लिमिटेशन काउंट की जाएगी वो एक जनवरी 2022 के हिसाब से काउंट करने काउंट की जाएगी, क्योंकि जनवरी 2022 में ही इसका कोर्स स्टार्ट होने वाला है। नाउ यहाँ पे हम बात करते हैं एज लिमिट की, तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ फ्लाइंग ब्रांच में अप्लाई करने के लिए। फ्लाइंग ब्रांच में अगर आप अप्लाई करना चाहते हो मिनिमम 20 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम 24 वर्ष होनी चाहिए। नाउ अब मैं बात करता हूँ ग्राउंड, है ना, जीडी जिसको हम बोलते हैं ग्राउंड, है ना, ग्राउंड ड्यूटी की, तो ग्राउंड ड्यूटी में मिनिमम 20 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम 26 वर्ष होनी चाहिए। अब यहाँ पे एनसीसी स्पेशल लेवल, है ना, एनसीसी स्पेशल एंट्री में अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो इसके लिए मिनिमम 20 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम 24 वर्ष एज होनी चाहिए। ना यहाँ पे हम हम बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स में, तो वैकेंसी में टोटल पोस्टेज जो आई हैं 238 पोस्ट में ये वैकेंसीज आई हैं। अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ एंट्री टाइप, है ना, वैकेंसीज बता देता हूँ और पोस्ट वगैरह सारी चीज़ें आपको बताए चलता हूँ। सबसे पहले मैं बात करता हूँ AFCAT के लिए, तो AFCAT में अगर अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो उसके लिए टोटल 69 पोस्टेज में वैकेंसी है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करते हैं ग्राउंड ड्यूटी के लिए, ठीक है, ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल के लिए, तो ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल में यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे जैसे एई के लिए होगा, है ना, एई में यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 67 पोस्ट है और वहीं, ठीक है, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एई में अगर हम बात करते हैं एम के लिए, है ना, यानी कि मेल के लिए, तो यहाँ पे 32 पोस्ट में वैकेंसीज है। इस तरह से आप लोग सब सभी चीज़ें देख सकते हैं और ग्राउंड ट्रेनिंग में वगैरह देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आ, सबसे पहले हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं AFCAT में एंट्री की, तो AFCAT में अगर एंट्री करते हैं आप, है ना, जैसे फ्लाइंग ब्रांच में, तो फ्लाइंग ब्रांच में आपके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन मांगी गई है। किसी भी स्ट्रीम में बैचलर डिग्री आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि आपका जो टेंथ प्लस टू, आपका जो ट्वेल्थ था उसमें फिजिक्स और मैथ्स का होना बहुत ज़रूरी है, या फिर आप अगर आपने बी किया है या फिर आपके पास बी टेक किए हैं तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, खास करके AFCAT एंट्री के लिए फ्लाइंग ब्रांच में। उसके बाद हम बात करते हैं जीडी के लिए, है ना, जीडीटी के लिए, यानी कि ground training, ground duty technical के लिए। तो देखिए ग्राउंड अगर आप इसमें करना चाहते हैं ग्राउंड ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल के लिए, तो इसमें देखिए सबसे फर्स्ट में, है ना, ये ऑप्शनल है एक एक करके। आ, सबसे फर्स्ट में है एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो इसके लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो सबसे फर्स्ट में है कि आपका, है ना, टेंथ प्लस टू में मिनिमम सिक्सटी सिक्सटी परसेंट होना चाहिए फिजिक्स मैथ्स के साथ में, एंड आपके पास चार साल का ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। या फिर आपके पास, है ना, जो इंटीग्रेटेड में पीजी डिग्री इन इंजीनियरिंग या फिर टेक्नोलॉजी में होना चाहिए। और यहाँ पे दूसरा है एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग मैकेनिकल के लिए है, ठीक है। तो मैकेनिकल में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए है ना, अगर आपके पास है मिनिमम वही है टेंथ प्लस टू में सिक्सटी परसेंट और आपके पास चार साल का जो इंजीनियरिंग का डिप्लोमा होता है, ग्रेजुएशन होता है, वो अगर आपने करा है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या फिर technology degree in mechanical engineering या फिर है ना इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग या फिर एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग या फिर इक्विवेलेंट है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं जीडी में ही है ना ग्राउंड ड्यूटी में नॉन टेक्निकल के लिए एलिजिबिलिटी मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम आते हैं एडमिनिस्ट्रेशन एंड लॉजिक्स है ना लॉजिस्टिक के लिए। तो इसमें अगर आपके पास बैचलर डिग्री है, ठीक है, तो किसी भी स्ट्रीम में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पे फिजिकल एलिजिबिलिटी मैं आपको बता देता हूँ, मेल के लिए हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहने वाली है और अगर कोई फीमेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई करते हैं तो उसके लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं अकाउंट्स के लिए। अगर आप अकाउंट्स के लिए यहाँ पे फ्लाइंग ब्रांच में अगर आप AFCAT में अप्लाई करते हैं तो ठीक है, तो इसके लिए मिनिमम आपके पास जो सिक्सटी परसेंट होना चाहिए बी कॉम में, ठीक है। और यहाँ पे फिजिकल एलिजिबिलिटी आप लोग देख सकते हैं, जो हाइट होनी चाहिए वो मेल के लिए एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर रखी गई है और वहीं फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट रिक्वायरमेंट रखी गई है। अब हम बात करते हैं स्पेशल एंट्री एनसीसी वालों के लिए। एनसीसी वालों की डायरेक्ट स्पेशल एंट्री है फ्लाइंग ब्रांच में, तो अगर है ना उनके पास एनसीसी में air wings senior division C certificate है तो डायरेक्टली वो लोग है ना अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद है ना उनके पास अदर में फ्लाइंग ब्रांच में फ्लाइंग ब्रांच एलिजिबिलिटी है तो वो डायरेक्टली एनसीसी में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, फ्लाइंग ब्रांच के लिए। और यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको वेरियस तीन लिंक्स मिल जाते हैं, थर्ड लिंक्स हैं जिसमें फर्स्ट वाला फर्स्ट हो जाता है ऑनलाइन अप्लाई करने का, ठीक है। तो सिंपली अगर आप डायरेक्टली यहीं से अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपली क्लिक here पे क्लिक कर लेना। अदरवाइज है ना यहाँ पे अगर आप शॉर्ट टर्म नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो सेकंड लिंक पे क्लिक करना और ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करना चाहते हैं तो थर्ड वाले लिंक पे क्लिक करना। अदरवाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करना है, वहाँ पे आपको सारा लिंक स्टेप बाय स्टेप सारा लिंक मिल जाएगा, तो उसका भी यूज़ करके आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं या फिर नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई, तो पसंद आई होगी ना तो प्लीज़ लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। और आपके मन में जो भी डाउट्स होते हैं वैकेंसी के अकॉर्डिंग, वीडियो के अकॉर्डिंग, तो प्लीज़ नीचे में कमेंट सेक्शन रहता है, वहाँ पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो फिर चलिए मिलते हैं किसी और अच्छी नई वैकेंसी अपडेट के साथ, तब तक सबको bye bye, have a great day, जय हिंद, वंदे मातरम।